जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Aamir Khan एक बहुत पुराने एक्टर हैं, उनके जितने चाहने वाले हैं उतने ही उनके क्रिटिक्स भी हैं, लेकिन हर तरह के लोग उनके जीवन के ऊपर प्रभाव ज़रूर डालते हैं। अब आप बोलेंगे कि भाई इतने सारे लोग मिलकर किसी एक शख्स के जीवन में प्रभाव कैसे डाल सकते हैं? तो भाई देखिए, Aamir Khan जो हैं वो कैसे शख्स हैं, वो कोई प्राइवेट आदमी नहीं है, बल्कि वो एक पब्लिक प्रॉपर्टी टाइप के हो गए हैं। क्यों? क्योंकि वो जो भी मूवीज़ बनाते हैं वो जनता के लिए बनाते हैं। तो जनता अगर उनकी मूवी देखती है तो वो इस मुकाम पे पहुंचे, अगर जनता उनकी मूवी नहीं देखती तो वो उस मुकाम पे पहुंचते भी नहीं। तो इसीलिए जनता को, जो कई लोग इतने शौक थे कि भाई आखिर Aamir Khan ने का एक पर्सनल फैसला पब्लिक को इतना ज़्यादा अफेक्ट क्यों कर रहा है, तो उसका जवाब मेरे हिसाब से तो यही है कि क्योंकि जनता ने उनको उस मुकाम तक पहुंचाया है, इसीलिए जनता को उनके इस कदम से इतना ज़्यादा अफेक्ट भी हुआ है। और इसीलिए लोग तरह तरह के सवाल भी कर रहे हैं। कुछ सवाल गलत हैं, कुछ सवाल सही हैं, कुछ सवाल जायज़ हैं, कुछ सवाल नाजायज़ हैं, सीधी सी बात है। लेकिन क्योंकि मुद्दा वही है कि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। इन्हीं सब चीज़ों के बीच में Aamir Khan ने एक ये वीडियो जारी किया है।
तो आप लोग को हमको आप लोग को दुख भी हुआ होगा, अच्छा नहीं लगा होगा, शौक लगा होगा। और हम बस इतना आपको कहना चाहते हैं कि हम लोग दोनों बहुत खुश हैं और हम एक ही परिवार हैं। हमारे रिश्ते में चेंज आया है, लेकिन हम लोग एक दूसरे के साथ ही हैं। <laughs> तो आप लोग ऐसा कभी मत सोचिएगा। तो हम लोग हमेशा फैमिली रहेंगे और आप लोग हमारे हमारे लिए आप दुआ करिए, प्रार्थना करिए कि हम खुश हों। और बस यही कहना था हम लोग को।
इस वीडियो में Aamir Khan अपनी पत्नी किरन राव के साथ दिखाई दी। उन्होंने बोला कि भाई हम लोग अभी भी एक परिवार की तरह हैं, खुश हैं। और फिर एक वही बात घूम के सामने आ गई कि भाई आखिर ये एक कौन सा नया Trend है। दरअसल बॉलीवुड अभिनेता Aamir Khan और किरन राव ने शनिवार तीन जुलाई को अपनी पंद्रह साल की शादी को खत्म करने का ऐलान किया। इसके बाद दोनों के इंटरव्यू की एक क्लिप सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रही है। वीडियो में किरन राव और Aamir Khan एक साथ बैठे हुए हैं। इस दौरान आमिर कहते हैं कि आप लोगों को बहुत दुख हुआ होगा और शौक भी लगा होगा, लेकिन हम आपको बताना चाहते हैं कि हम बेहद खुश हैं। हमारे रिश्ते में चेंज ज़रूर आया है, लेकिन हम दोनों एक दूसरे के साथ हैं, तो आप लोग ऐसा कभी मत सोचिएगा। थ्री इडियट्स फिल्म के अभिनेता ने किरन राव का हाथ पकड़ते हुए आगे कहा कि पानी फाउंडेशन हमारे लिए आज़ाद की तरह है, जैसे हमारा बच्चा आज़ाद है वैसे ही पानी फाउंडेशन है। हम लोग हमेशा फैमिली ही रहेंगे। आप लोग हमारे लिए दुआ करें, प्रार्थना करें कि हम खुश हों। हम लोगों को बस यही कहना था। गौरतलब है कि Aamir Khan और किरन राव ने तीन जुलाई को एक संयुक्त बयान जारी करते हुए कहा था कि वे पंद्रह साल से इतने अच्छे बीते हैं कि हमने इस दौरान आजीवन साथ रहने वाले अनुभव एक दूसरे के साथ साझा किए। हम साथ में खुश रहें, हंसें, हमारा रिश्ता विश्वास, प्यार और सम्मान के मामले में लगातार बढ़ता ही रहा। हम अपने निर्णय हम दोनों ने निर्णय लिया है कि अब हम जीवन के नए अध्याय की शुरुआत करेंगे, लेकिन पति पत्नी के रूप में नहीं। बकौल Aamir Khan और किरन राव, उनका ये नया जीवन उनके बेटे आज़ाद के अभिभावक के रूप में होगा, एक परिवार के रूप में होगा।
दोनों ने अपने संयुक्त बयान में ये भी कहा था कि हम साथ मिलकर फिल्में भी बनाते रहेंगे। पानी फाउंडेशन के माध्यम से हम उन कहानियों को फिल्मी पर्दे पर उतारेंगे जो हमारे दिल के करीब होंगी। हम अपने बेटे आज़ाद को लेकर सजग हैं और एक माता पिता के रूप में उसे पूरा प्यार देंगे। बता देंगे किरन राव आमिर ख़ान की दूसरी पत्नी है। इससे पहले अभिनेता ने रीना दत्ता से उन्नीस सौ छियासी में शादी करी थी। आमिर व उनकी पहली पत्नी रीना दत्ता का एक बेटा जुनैद खान और एक बेटी ईरा खान है। ईरा सोशल मीडिया पर खासी एक्टिव रहती हैं। रीना से आमिर की शादी दो हज़ार दो में ख़त्म हो गई थी। इसके बाद उन्होंने अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार पाँच में किरन राव से शादी करी थी। किरण से आमिर की पहली मुलाकात फिल्म लगान के सेट पर हुई थी, जहां वे बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम कर रही थी और यहां पर उन दोनों की मुलाकात हुई। फिर उसके बाद आगे की बातें सामने आई। अब ये जो वीडियो क्लिप सामने आई है, इस वीडियो क्लिप के आने के बाद से कई लोगों के सवालों के ऊपर विराम ज़रूर लग जाएगा कि भाई आखिर ये तलाक हुआ है, नहीं हुआ है, क्या है क्या नहीं है। कई लोग अफवाह कह रहे थे, कई सारी बातें हो रही थी। लेकिन इस वीडियो के सामने आने के बाद से कई लोगों को एक बात समझ में आएगी कि भाई इस तरीके से भी चीज़ें कैरी आउट हो सकती हैं। लेकिन इन सभी चीज़ों के बीच के बीच में जो अपना Twitter है ना, उसके ऊपर भैया BoyCottAamirKhan जो है वो ज़बरदस्त Trend चल रहा है। अब ये Trend क्यों चल रहा है इसका कारण मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको बताने की ज़रूरत है, लेकिन हम एक चीज़ ज़रूर कर सकते हैं कि थोड़ा सा ये देख लें कि भाई आमिर ख़ान के डाइवोर्स को लेकर और BoyCottAamirKhan को लेकर जो Twitter के ऊपर हैशटैग चलाए जा रहे हैं, उनमें लोग आखिर कहना क्या चाहते हैं या क्या वो कारण है जिसके तहत लोग ये Trend चला रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, ये Trend एक दिन बाद Trend हो रहा है, मतलब जब ये चीज़ ख़त्म हो चुकी है उसके बाद ये Trend होना ज़्यादा शुरू हुआ है कि भैया बॉयकॉट, मतलब इस टाइम पे, जब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तब ये BoyCottAamirKhan दूसरे नंबर पर Trend कर रहा है। कई लोग हैं जो इसको लेकर ट्वीट कर रहे हैं, जैसे ये ट्वीट देखिए आप, सुहास हिंदू लिखते हैं BoyCottAamirKhan लव जिहादी, जाकिर नायक की तस्वीर को मॉफ किया गया है यहाँ पे। अरुण यादव ने यहाँ पर साध्वी प्राची का एक न्यूज़ का ट्वीट यहाँ पर शेयर किया जिसमें साध्वी प्राची ने कहा है कि आप बॉलीवुड खान तिकड़ी का बहिष्कार करने की मांग। उज्ज्वल ठाकुर लिखते हैं already into it since he makes the Hindu hatred on big screen loud by making P K. अब ये देखिए Aamir Khan after seeing this trend P K की फोटो लगा के रखी है। यहाँ पर इनको बताया गया कि भैया लोग जनसंख्या बढ़ाने का भी काम कर रहे हैं, दो दो शादी कर रहे हैं, तीन तीन चार चार बच्चे पैदा कर रहे हैं, उस तरह की बातें भी की जा रही हैं। सैफ अली खान, आमिर ख़ान, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, फरहान अख्तर, मोहम्मद अजहरुद्दीन, इन सभी की तस्वीरों को यहाँ पर लगाया गया है। Mister Jihadi perfectionist after seeing this trend, अब कौन होगा मेरा अगला शिकार। All Hindus need to support this trend. यहाँ पर टर्की की फर्स्ट लेडी के साथ यहाँ पर आमिर ख़ान बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। साध्वी प्राची का यहाँ पर ट्वीट को शेयर किया जा रहा है। थ्री इडियट्स, मतलब यहाँ पर तीन महिलाओं की फोटो लगाई गई है आमिर ख़ान के साथ में। तो कई लोग हैं जो इनको बॉयकॉट करने की बात कर रहे हैं। सभी लोग चाह रहे हैं कि भाई क्या है ये, क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, इस तरह की बातें चल रही हैं। आप लोगों का क्या कहना है इस मामले में, आप मुझे बिल्कुल comment करके बताइएगा, क्योंकि ये मामला बहुत ज़्यादा तुल पकड़ता जा रहा है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।